Hello Everyone, स्वागते आप लोगों का मेरी YouTube चैनल LWD Job में इस वीडियो में हम सरकारी पर्मानेंट जॉब की बात करने वाले हैं दो नए विग्यापन जारी किये गए हैं सेलरी 65,000 से अधिक आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाली है चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन जिस में सबसे पहले आप लोगों को बता दू नोटिफिकेशन नंबर जो है आपको ध्यान में रखना है 16.2023 जहां पर the post of junior lecturer की vacancy आई है और दूसरी vacancy जो है notification 17.2023 और यह है post lecturer की आप जो है एक एक करके subject देख लेते हैं कि lecturer में जो है कौन कौन से subject की vacancy आई है सबसे पहले जो है botany है chemistry, commerce, computer application, computer science, economics, history, mathematics, physics, political science and zoology तो यह जो है 240 सरकारी permanent पद है अभी जो है दूसरा देख लेते हैं junior lecturer के लिए कौन कौन से subject की vacancy आई है तो इंगलिस, तेलगू, उर्दू, संस्कृत, उडिया, mathematics, physics, chemistry, botany, zoology, economics, civics and history तो यहाँ पर जो है कुल 47 पदों पर यह vacancy जारी की गई है तो एक एक करके जो है हम सारी चीज़ें देख लेते हैं जो भी notification में बताया है सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दू vacancy आंद्र प्रदेश पब्लिक सर्विस कमिशन APPSC, विजयवाड़ा से यह vacancy है और 31 जनवरी 2024 से लेकर 2 फरवरी 2024 तक जो है application form यहाँ पर आप fill कर सकते हैं यहाँ पर written exam होगा और इसके द्वारा ही selection होगा direct recruitment की यह vacancy निकाली गई है next जो है यहाँ पर जो है सबसे पहले इनोंने syllabus जारी कर दिया है जिसके द्वारा जो है यहाँ पर selection किया जाएगा तो यहाँ return exam जो होगा objective type question रहेंगे journal studies and mental ability 1500 question, 1500 marks और 1500 minute का ही समय paper 2 जो कि आपके subject का होगा और इसमें भी जो है 1500 minute, 1500 question, 1300 marks की ठीक है यानि हर question 2 marks का रहेगा तो कुल जो paper है आपका 450 marks का रहेगा और इसमें आपके subject से सम्बंदित question पूछे जाएंगे paper 2 में और syllabus जो है वह भी जारी कर दिया गया है तो आप देख सकते हैं अपने subject का यहां पर जो है qualification क्या कही गई है तो इसके लिए इनों ने लिख दिया है कि qualification is scale of pay other information यह सभी चीज़ें जो है आप लोगों को main website पर 31 जनवरी 2024 को डाली जाएगी main website पर तब ही जो है आप लोगों को qualification is और payment के बारे में पता चलेगा कि यहां पर जो है जो आप लोगों को salary मिलेगी वो वास्तव में salary जो है वो कितनी है lecturer के बद आप सभी जानते हैं junior lecturer के लिए जो है 55,000 से अधिक salary दे जाती है और यहां पर जो है pay scale क्या रहेगी तो वो 31 जनवरी 2024 को main website पर जब complete detail advertisement डाला जाएगा तब आप देख सकते हैं subject यह दिया आपका है यहां पर all India candidate विल्कुल form fill कर सकते हैं दूसरा जो advertisement है जो कि हमने देखा था lecturer का जो पद है तो 24 जनवरी 2024 से लेकर 13 फर्वरी 2024 तक जो है form fill किये जाएंगे return exam जो है अप्रेल या मई मन्त में होगा और इसमें भी जो है यही कहा गया है कि vacancy के बारे में जो qualification है सभी subject की और pay scale is other information यह सभी जो है main website पर 24 जनवरी 2024 को डाला जाएगा ठीक है तो दोनों ही अलग अलग advertisement है एक junior lecturer का पद है और एक senior lecturer का पद है तो 24 जनवरी 2024 को जो है lecturer के लिए आप लोगों को detail में information पता चलेगी इसका भी syllabus इन्हों ने जारी कर दिया है qualification, pay scale यह चीज़े नहीं दी हैं लेकिन syllabus इसका भी जो है दे दिया है तो यहाँ पर पेपर 1, पेपर 2 इसी तरीके से यहाँ पर भी जो है written exam रहेगा date of question यहाँ पर general studies and mental ability के और date of question आपके subject के ठीक है, तो जो student government job की त्यारी कर रहे हैं, syllabus जो है उन्हें पहले से ही जो है जानकारी होनी चाहिए, form तो fill हो ही जाएगा, और exam की date जो है आपको पता ही है, अप्रेल मई जो है इन्होंने decide भी कर दी है तो syllabus आप देखें और पढ़ाई में जोट जाएं, और आप लोगों को जो है यह notification कहां से देखने को मिलेगा, तो main website पर आना है अंदरप्रदेश की PSC, और यहाँ पर जो है आप लोगों को यहाँ पर देखेगा left side में direct recruitment तो इस पर जो है click करना होगा उसके बाद आप लोगों को old notification और new notification दोनों ही देखेंगे आपको new notification पर click करना है, सबसे उपर आप देखेंगे, the post of lecturer second number पर देखेंगे, the post of junior lecturer in government junior college और यह था degree college, ठीक है दोनों का ही notification आपको short में मिल जाएगा, इसके बाद detail जैसे ही आप लोगों के सामने आएगा, तो आप लोगों को video के माधियम से बता दिया जाएगा detail में जानकारी भी दी जाएगी तब तक जो है अगर आप यहाँ पर selection लेना चाते हैं तो syllabus देखें और तयारी में लग जाएगे, बिलेंगे next video में thank you